ताप।
दोस्तों, चलो आज मौसम बहुत अच्छा है, कोई खेल खेलते हैं।
हाँ चलो फुटबॉल खेलते हैं। अरे बारिश आ गई।
कोई बात नहीं, बारिश में तो और मज़ा आएगा।
अगले दिन।
मैं कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रहा और मेरा शरीर गर्म लग रहा है। क्या करूँ? डॉक्टर के पास चलता हूँ।
यहाँ लेट जाओ।
डॉक्टर उसकी नाड़ी देखता है और थर्मामीटर द्वारा तापमान मापता है।
तुम्हें जुकाम हो गया है और फीवर भी।
कितना बुखार है?
102 बुखार है।
मतलब मुझे बहुत ज़्यादा बुखार है।
ऐसा नहीं है।
तो मुझे ये सब क्यों हुआ?
लगता है तुम पानी में भीग गए हो।
सही कहा आपने, कल मैंने बारिश में ही फुटबॉल खेला था।
तभी तो।
थर्मामीटर से आपको कैसे पता चल गया कि मुझे 102 डिग्री बुखार है?
क्योंकि नापने पर थर्मामीटर की रीडिंग 102 बता रही है।
तो थर्मामीटर के एक छोर पर काला सा क्या है?
वह पारा है। पारा तापमान बढ़ने पर आगे की तरफ़ बढ़ता है और हमें तापमान का पता चल जाता है।
आपने यहाँ पर फ़ारेनहाइट लिखा है।
इसलिए क्योंकि शरीर के तापमान को फ़ॉरेनहाइट में मापा जाता है।
तो यदि मुझे बुखार न हो तो थर्मामीटर में पारा कितना बताएगा?
देखो, मनुष्यों में शरीर का सामान्य तापमान अट्ठानवे दशमलव छह फ़ॉरेनहाइट होता है।
ओह, समझा।
मौसम तेज़ी से बदल रहा है, इसलिए तुम्हें अपने शरीर का ख्याल रखना चाहिए। मैंने कुछ दवाइयाँ लिख दी हैं, इन्हें सुबह शाम ले लेना।
ठीक है, धन्यवाद।